बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Asifa Kouser's Kitchen में मैं आप सबका वेलकम करती हूँ। जब हम कहीं बाहर खाना खाने के लिए किसी रेस्टोरेंट या फिर ढाबे में जाते हैं तो खाने के साथ एक तरह का सलाद सर्व किया जाता है जो खाने में बहुत ही डिलीशियस होता है और जो खाना हमने ऑर्डर किया होता है उसके मज़े को और दुगना कर देता है, उसे Lacha pyaz कहते हैं। तो आज हम इसी को अपने घर पर बनाते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून चाट मसाला पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने भुना हुआ और कूटा हुआ ज़ीरा लिया है, एक हरी मिर्ची को मैंने टुकड़ों में काट लिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ती लेकर उसको भी मैंने काट लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने काला नमक लिया है और हस्ब ज़ायका मैंने सफ़ेद नमक भी लिया। तीन मीडियम साइज़ प्याज को लेकर मैंने पहले उसे गोल काट लिया था। आप देखिए उसकी थिकनेस मैंने कितनी रखी है, उसको पतला नहीं काटना है। उसके बाद मैंने उसे लच्छों में अलग कर लिया है और इस प्याज को मैंने बर्फ़ वाले पानी में भिगो कर रखा है। बर्फ़ वाले पानी में मैंने इसलिए भिगो कर रखा है कि जब भी हम ये सलाद बनाएं तो ये क्रंची ही रहे। तो इसका पानी निकाल कर मैं एक बाउल में ये प्याज डाल रही हूँ। प्याज सारी मैंने इसमें डाल ली है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आप कम तीखा खाते हैं तो मिर्ची की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ भुना हुआ और कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर। उसके बाद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ चाट मसाला पाउडर। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च भी आप चाहें तो उसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। उसके बाद मैं डाल रही हूँ दो तरह का नमक और फिर हम इसमें शामिल करेंगे कटा हुआ धनिया पत्ती और हम इसमें शामिल करेंगे आधा नींबू का रस। और नींबू का रस डालने के बाद इसमें मैं मिला रही हूँ हाफ टी स्पून विनेगर। विनेगर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए ये देखने में अभी से कितना टेस्टी लग रहा है।
और देखते ही मुंह में पानी आ रहा है क्योंकि ये बहुत ही चटपटा सलाद बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी अपने घर में इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आज ही मेरा चैनल Asifa Kouser's Kitchen को सब्सक्राइब करिए, साथ में दी गई बेल को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो को like और शेयर ज़रूर करिएगा। मैं बहुत जल्द एक आसान और नई रेसिपी के साथ फिर से हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए thank you for watching my channel.